आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक पे जो हर एक बिगनर को पता होना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि काफ़ी सारे नए लोग मार्केट के अंदर आते हैं और उनको पता ही नहीं होता है कि मार्केट में कितने तरीके के इंस्ट्रूमेंट हैं जिसमें वो ट्रेड और invest कर सकते हैं। और हम आज आपको एक चीज़ और बताएंगे कि स्टेप टू स्टेप जो तरीका होता है, सबसे बेस्ट तरीका कि हम पहले किस इंस्ट्रूमेंट में प्रैक्टिस करें, उसके बाद किस इंस्ट्रूमेंट में करें, तो हम वो स्टेप टू स्टेप भी वो तरीका हम आपको आज बताएंगे। और कितने तरीके के इंस्ट्रूमेंट होते हैं मार्केट के अंदर जो हम डायरेक्टली Stock Market में invest कर सकते हैं और जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर हैं हम उनकी ही बातें करेंगे, क्योंकि मार्केट में बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट हैं काम करने के लिए, बट जो मेन है हम उन पर आज फोकस करेंगे और एक बिगनर को जो पता होना चाहिए उन पर हम आज फोकस करने वाले हैं। सो मार्केट में कैसे ट्रेड और invest करें, आइए सीखते हैं। सो, सबसे पहली जो चीज़ है मार्केट में trading और Investing करने से पहले वो क्या है? वो है डीमेट अकाउंट। डीमेट अकाउंट ही क्यों? जैसे आपका सेविंग अकाउंट होता है उसी तरीके से आपका डीमेट अकाउंट भी होता है। मार्केट के अंदर ETF लें या आप Stocks लें, वो हम उसको डीमेट अकाउंट में रखते हैं। सो, सबसे पहले आपके पास एक डीमेट अकाउंट होना चाहिए। डीमेट अकाउंट आप एक ब्रोकर के पास ओपन करा सकते हैं। सो ब्रोकर के पास आपका डीमेट अकाउंट ओपन होगा और ट्रेडिंग अकाउंट ओपन होगा। सो, इनकी मदद से आप कोई भी स्टॉक खरीद बेच कर सकते हैं और वो Stocks या ETF को हम अपने डीमेट में रख सकते हैं। डीमेट अकाउंट अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है या आपके पास नहीं है तो आप दिए हुए डिस्क्रिप्शन लिंक में जाके भी आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं या दिए हुए डिस्क्रिप्शन में जो कॉन्टैक्ट नंबर है उस पर जाके आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। आगे हम समझते हैं कि कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट हैं जो हमें जानना ज़रूरी है, जो एक बिगनर को जानना ज़रूरी है मार्केट में आने से पहले। तो सबसे पहला है ETF, दूसरा है Stocks और तीसरा है Derivatives. तो हम ये तीन ही जो तीन ये पॉपुलर हैं जो मार्केट के अंदर आज के डेट में हर एक, चाहे आप एक्सपीरियंस एक इन्वेस्टर कहें या ट्रेडर कहें, चाहे एक नए ट्रेडर को कहें, ये तीन उनको पता होना चाहिए। और इसमें भी स्टेप टू स्टेप हम बात करेंगे कि सबसे पहले आपको किस पे प्रैक्टिस या फोकस करना चाहिए, उसके बाद किस पर रखना चाहिए, वो भी हम बात करेंगे। तो सबसे पहला है ETF। ETF का फुल फॉर्म बेसिकली क्या होता है मैं आपको वो समझाना चाहूँगा। ETF का मतलब फुल फॉर्म होता है exchange traded fund. Exchange traded fund एक तरीके का ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो कि सेम म्यूचुअल फंड की तरह होता है। म्यूचुअल फंड में क्या होता है कि हम एक बास्केट में पैसा invest करते हैं और उस जो भी उस म्यूचुअल फंड का फंड मैनेजर होता है या कंपनी होती है वो क्या करती है कि वो एक ही फंड के अंदर 50 Stocks, 20 Stocks से 100 Stocks का एक ग्रुप बास्केट बना के उसमें invest या ट्रेड करती है। जनरली म्यूचुअल फंड वाले लोग trading नहीं करते हैं, वो Investing ही करते हैं। बट ETF के अंदर अगर आप नए हैं तो आप उसमें प्रैक्टिस कर सकते हैं, उसमें आप trading और Investing भी कर सकते हैं। ETF जो बना है वो बना है लॉन्ग टर्म Investing के लिए एंड लॉन्ग टर्म में ETF ने हमेशा बहुत अच्छा रिटर्न दिया है, क्योंकि trading में टाइम टाइम trading में मार्केट को टाइम नहीं कर सकते, बट Investing में अगर आपका थीसिस और स्टडी अच्छी है तो आप लॉन्ग टर्म में पैसा बना सकते हैं। तो ईटीएफ में जैसे Stock Market के अंदर काफ़ी सारे ईटीएफ हैं, काफ़ी लोगों का क्वेश्चन ये आएगा कि हम किस तरीके के ईटीएफ पे या कौन से ईटीएफ पे प्रैक्टिस करें सीखने के लिए। तो मार्केट के अंदर जो अवेलेबल हैं, जो काफ़ी एक्टिव हैं, जिसमें लिक्विडिटी है, वो है निफ्टी बीज, जूनियर बीज एंड गोल्ड बीज। ये तीन ऐसे ईटीएफ हैं जो जिसमें लिक्विडिटी काफ़ी अच्छी है। मार्केट में और भी ईटीएफ हैं, लाइक आपका सीपीएसई ईटीएफ हो गया, निफ्टी बीज हो गया, बैंक निफ्टी बीज हो गया, आपका सिल्वर बीज हो गया, आपका ऑटो बीज हो गया, आईटी बीज हो गया। तो ये सारे ईटीएफ हैं, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड हैं और ये ट्रेड ट्रेड होते हैं मार्केट के अंदर। जैसे हम एक Stocks में trading कर सकते हैं, वैसे ही ये भी ट्रेड होते हैं। म्यूचुअल फंड में और इसमें फ़र्क इतना है कि ईटीएफ में आप हर दिन बाइंग सेलिंग कर सकते हो, म्यूचुअल फंड में वो चीज़ आप नहीं कर सकते, हर दिन का नहीं हो सकता और रियल टाइम बेसिस पर आप ईटीएफ में कर सकते हैं। सो ईटीएफ एक इन शॉर्ट में अगर मैं बताना चाहूँ तो ईटीएफ एक तरीके का बास्केट है जिसके अंदर उस बास्केट में किसी ईटीएफ में फिफ्टी Stocks हैं, किसी में हंड्रेड Stocks हैं। तो जब आप एक ईटीएफ लेते हैं तो उसमें आप ये समझ लीजिए कि आप एक बास्केट को ले रहे हैं, अगर उसकी आप एक यूनिट को लेते हैं तो आप समझ लीजिए कि वो 50 Stocks में आप इक्वल इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। सो ईटीएफ एक बहुत ही आ, मतलब सेफ आप कह सकते हैं अगर हम लॉन्ग टर्म की बात करें, और लेस रिस्की है, मतलब लो रिस्क का है तो रिवॉर्ड भी आपको लो मिलेगा, लेकिन सीखने के लिए और बिगनिंग के लिए सबसे बेस्ट इंस्ट्रूमेंट है ये। तो जैसे मैंने आपको बोला स्टेप टू स्टेप, तो सबसे पहला स्टेप पे या अपने को जो फोकस करना चाहिए, जो प्रैक्टिस करना चाहिए, वो हमें ईटीएफ पे करना चाहिए। ओके, अब आ जाते हैं हमारा जो सेकंड है इंस्ट्रूमेंट है वो है स्टॉक। सो Stocks बेसिकली है क्या? Stocks को हम इक्विटी मार्केट, जैसे आपने सुना होगा Stock Market, उस तरीके से इक्विटी मार्केट दोनों सेम है, दोनों में कोई फ़र्क नहीं है। इक्विटी Stocks मतलब हम पर्टिकुलर किसी कंपनी का अगर एक स्टॉक खरीदते हैं, इट मीन्स कि हम उस कंपनी में उस पर्टिकुलर जो जितना हम Stocks खरीद रहे हैं उस पर्टिकुलर हिस्से के हम मालिक हैं, हमारे पास वो ऑनरशिप है। जैसे आप मान लीजिए कि कोई कंपनी का मार्केट कैप है टेन करोड़ और आपके पास टेन लाख का मान लीजिए होल्डिंग है उस पर्टिकुलर कंपनी में, तो आपके पास अप्रोक्सीमेटली एक परसेंट स्टेक है कंपनी का, तो एक परसेंट के आप ऑनर हैं कंपनी के, और आप जब तक उसको बेचेंगे नहीं तब तक आप, आप उस एक परसेंट कंपनी के मालिक रहेंगे। सो, जो ही स्टॉक, जैसे कि Stocks को खरीदने और बेचने के बहुत सारे तरीके हैं, रिसर्च काफ़ी तरीके के हैं, फंडामेंटल रिसर्च है, टेक्निकल रिसर्च है, तो इस कोई भी स्टॉक हम क्यों खरीदते हैं, क्यों बेचते हैं, वो सारी चीज़ें भी हम आगे चल के सीखेंगे और समझेंगे कि वो कैसे करते हैं। सो Stocks अगेन मैं एक बार आप लोगों के लिए क्लियर कर देता हूँ, कुछ पॉइंट्स और ऐड कर देता हूँ कि Stocks एक तरीके से आप पर्टिकुलर किसी कंपनी में एक हिस्सा ले रहे हैं, ठीक है, एंड हिस्सा लेने के लिए आपको क्या करना होगा कि जो भी कंपनी आईपीओ लेके आ रही है उसमें आपको अप्लाई करना होगा, या वो कंपनी जब लिस्ट हो जाती है और आपको वो कंपनी अच्छा लग, अच्छी लगती है या वो, वो बिजनेस आपको अच्छा लगता है तो आप उसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। एंड जैसे मैंने बोला कि इन्वेस्टमेंट और trading करने से पहले हमारे पास जो दो, दो मेन टूल हैं वो टेक्निकल और फंडामेंटल हैं, जिसके थ्रू हम ट्रेड और invest, जिसकी मतलब हेल्प से हम कौन सा स्टॉक खरीदना है कौन सा बेचना है वो डिसीजन लेते हैं। अब आ जाते हैं हम तीसरे इंस्ट्रूमेंट में जो कि है डेरिवेटिव।
डेरिवेटिव में आप लोगों ने आज के डेट में सुना होगा, जो नए लोग हैं, कि कॉल और पुट, आज एक रुपये की कोई कॉल खरीदी हमने वो दस रुपये हो गई, या दस रुपये की खरीदी वो सौ रुपये हो गई। तो ये सबसे ज़्यादा रिस्की इंस्ट्रूमेंट है किसी भी नए लोगों के लिए। तो इसमें आपको पहले ध्यान नहीं देना है। सबसे पहले जैसे मैंने आपको बोला कि प्रैक्टिस पहले ईटीएफ पे कीजिए, फिर Stocks पे कीजिए, उसके बाद जाके आप डेरिवेटिव पे कीजिए। और डेरिवेटिव पे पहुंचने के लिए आपको तीन से पाँच साल का टाइम लगेगा ही लगेगा, क्योंकि डेरिवेटिव करने से पहले आपको मार्केट का प्रॉपर नॉलेज और एक्सपीरियंस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। डेरिवेटिव बेसिकली जो मार्केट में आया था वो आया था हेजिंग पर्पज़ के लिए, लेकिन आज के डेट में इसमें trading ज़्यादा होती है, हेजिंग बहुत ही कम होती है। और अगर आप मेरी बात करेंगे तो मैं इसमें हेजिंग करके ही काम करता हूँ। सो डेरिवेटिव जैसे मैंने आपको बोला कि एक हेजिंग पर्पज़ से बना हुआ है, और तो आपको ये इस डेरिवेटिव को समझने के लिए बस एक सिंपल सा एक शॉर्ट में बता देता हूँ कि डेरिवेटिव के अंदर आपके ऑप्शंस आते हैं एंड ऑप्शंस के अंदर कॉल और पुट आता है। डेरिवेटिव के अंदर दो चीज़ें मेन है, फ्यूचर एंड ऑप्शन। जो आप मार्केट में जैसे Stocks खरीदते हैं उसी तरीके से आप फ्यूचर और ऑप्शन में भी काम कर सकते हैं, लेकिन इसके बारे में हम बाद में और डिटेल में बात करेंगे। एंड जैसे कि मैंने आपको पहले भी बोला कि तीन से पाँच साल का टाइम लगता है इस लेवल तक पहुंचने में, तो इस चीज़ पर सबसे लास्ट में फोकस करना है आपको। पहले आपको जो प्रैक्टिस और फोकस करना है वो, या लर्निंग जो करना है वो स्टेप वन स्टेप टू आपका ईटीएफ और Stocks पे करना है, उसके बाद आपको डेरिवेटिव पे करना है। तो Stock Market में ट्रेड और invest करने के ये तीन इंस्ट्रूमेंट हैं, ETF, stocks and derivative. इन तीनों पर आप स्टडी कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, फोकस कीजिए और आगे और सीखते रहिए। इनमें अगर आपको कोई और चीज़ समझनी हो, जाननी हो, तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में बिल्कुल लिखिए एंड हम उसका कोशिश करेंगे आपको उसका टाइमली रिप्लाई करें। आपको सबसे पहले स्टार्टिंग के तीन साल आपको इंस्ट्रूमेंट वन और इंस्ट्रूमेंट टू पर ही फोकस करना चाहिए। इंस्ट्रूमेंट थ्री पर आपको तीन साल के एक्सपीरियंस होने के बाद ही फोकस करना चाहिए। सो, अब मैंने जो आज का जो टॉपिक था how to trade and invest in stock market, वो आपके लिए पूरा कवर कर दिया है। आगे इसी तरीके से हम और भी डिटेल में वीडियोज़ बनाएंगे आपके लिए, और हमारा जो नेक्स्ट वीडियो होने वाला है वो टेक्निकल एनालिसिस और फंडामेंटल एनालिसिस पे होने वाला है कि हम मार्केट के अंदर कितने ऐसे तरीके हैं जिसकी हेल्प से हम trading और Investing कर सकते हैं। अभी तक तो हमने जो बात करा वो तो इंस्ट्रूमेंट थे, अब हम बात करेंगे कि कि किस किस तरीके से स्टडी कैसे करें, कौन सा टूल यूज करें और जिसकी जिसकी हेल्प से हम मार्केट में trading और Investing डिसीजन ले सकें। तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक रहेगा टेक्निकल एंड फंडामेंटल एनालिसिस, और इसके बारे में हम और भी डिटेल में बात करेंगे in coming videos. Thank you.